हो दिन पटेल अच्छा वरकार है गया बार भी आया था थोड़ा यह हो के गया थे फिर हम रिक्वेस्ट करें फर उनों पाटी में ज्वाइन हो गए पाटी में हम फिर समको बला आया जेशे हो गए सब कांग्रेस का तो आपको मालूम है आप उन पई रहे हो सो नहीं है रूर उनको बहुत सुपरियाय स्वागत करते हैं वो आज कांग्रेस में जोइन करके हम सब लोगों की जो है एक ताकत को और बढ़ा दिया गया है मोदिन पटेली नहीं बलके उनके सारे मंच के लोग उनके फालोवर उनके जो साथ में रहने वाले तमाम लोग एक साथ में जो है वो क्यों ना लेडिस हो जैन सो बुजरुक हो नोजवान हो तमाम उनके साथ में जोइन हुए है और जो है इश्वर खंडरे जी शैन परकाश और प्रेंक खरगे जी के खियादत में उनको पार्टी में जोइन कर लिया गया है लियाजा आने वाले दिनों में हम खरगे जी क जो है हाथ और मजबूत करेंगे और मैं तमाम नौर्थ करना टाका के इस सोशल मीडिया के मादम से अपील करना चाहता हूं कल जो फंक्शन है खरगे जी का मैं खास करके मेरे अपने मुस्लिम कमिनिटी से अपील करता हूं कि वो जो है खरगे जी के हाथ को मजबूत करें कल के function को कामियाब बनाई है यह जो है मैं कहते हैं अपनी बाग को खतम करता हूं इनके जो कारणामे है मैं एक 20 साल से जानता हूं यानि एक activity social worker उन्हों जो जो जोर्गी तालू के अंदर शापूर तालू के अंदर जोर्गी तालू के अंदर और गुलबरगा के अंदर 25-6 साल से देख रहें हैं के जिनका एक अच्छा रौिया आवान के सामने नजर आ रहा है लिए जोन आने वाले दिन के लिए युन्हों अच्छा सब्सक्राइब कर अंदर इनके पास सलायत है और यमाय में भी काम करे हैं बलके इनको कोई नया काम नहीं है इनकी हर तरफ नजर है इनकी वोटर लिस्ट के अंदर खौम की फिकर एक जज़बा है गरिबों के एक बहुत सुख दुख में काम आने वाले है एक एक्टिविटी बहुत सोशल और कर यह जम पाने में आना जरूरी है यह वाडी ब्लक यूथ जनरल सेकेटरी होने के हमारे पार्टी में आने के लिए हमारे मोजिन पडल साब को और उनके टीम को मैं बहुत बहुत वेलकम करता हूं यह आप अपना काम नया सवेरे का वैसा आप यह शहर में अंजाम देते रहे वैसा ह कि हमारे पार्टी में आपका नाम और ज्यादा बड़ा होने वोलके मेरा आप से यह है